हेलो बच्चों, क्या हाल है? तो जैसा हम लोग चैलेंजिंग क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको मालूम है जो हमारा सीरीज चल रहा है, तो आज मैं फिर से आपके लिए लाया हूँ एक बढ़िया सा और प्यारा सा क्वेश्चन, है ना। तो ये क्वेश्चन करते हैं हम लोग, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर करना है, जितना भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ इसको आपको कॉपी पे लिख लेना है, ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद जब एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन इस टाइप का पूछा जाए तो आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो आप अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड वगैरह को भी बताएँ ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हासिल हो, ठीक है। अगर आप टीचर हैं और वीडियो देख रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अपने जो स्टूडेंट हैं उनको भी इस बारे में, इस वीडियो के बारे में बताएं ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिले, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ जो आपका दिया हुआ है। देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Around a square pool there is a footpath of 2 metre, जिसका विथ कितना दिया है, 2 मीटर दिया है, है ना। एक स्क्वायर जो है आपका क्या है, पुल है, है ना। ये देखो बना हुआ है, ये दिख रहा है। अब इसमें क्या बोल रहा है कि इसके किनारे किनारे जो है उसके अराउंड में 2 मीटर का जो है आपका फुटपाथ है, ठीक है, जिसका विथ कितना है, 2 मीटर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो विथ दिख रहा है आपको 2 मीटर, क्लियर दिख रहा है। यहाँ पे इस तरफ है ये 2 मीटर है, उसके अराउंड बोला है तो चारों तरफ दिख रहा है आपको, क्लियर समझ में आया। और सेंटर में क्या है आपका, तालाब है, पुल है, ये क्लियर हो गया आपका। और आगे क्या बोला, if the area of footpath is four, uh, five by four times that of the pool, find the area of the pool. क्या बोला, फुटपाथ का जो एरिया, जो किनारे किनारे जो पार्ट है, जो फुटपाथ है, उसका एरिया जो है फाइव बाय फोर टाइम्स किसका है, इस पुल का जो है उसके एरिया के बराबर है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर, क्वेश्चन समझ में आ गया, ठीक है। इसको कैसे करना आप देखिए। सबसे पहले, क्योंकि ये देखो ये जो पुल जो है ये क्या है, स्क्वायर है, तो अब अगर मैं साइड यहाँ पे इसका जो साइड है इसको एक्स लेता हूँ, ये भी क्या होगा, ये भी एक्स होगा, क्योंकि हमको मालूम है स्क्वायर तो उसी को बोलते हैं ना जिसका चारों साइड जो होता है बराबर होता है। अगर मैं लेफ्ट वाला एक्स लूंगा तो ऊपर वाला भी क्या होगा, वो भी एक्स होगा। इतना क्लियर आपको। तो मैंने क्या कर लिया, मैंने ले लिया कंसीडर, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, consider that side of pool is x. इस पुल का जो साइड है हमने एक्स ले लिया, इतना क्लियर हो गया। हम लोग लेते हैं length, length of pool plus footpath फुटपाथ, फुटपाथ कितना होगा? अगर मैं पूरे की बात करता हूँ, इसका भी लेंथ ले लेता हूँ और फुटपाथ का भी ले लेता हूँ, तो देखो ऊपर जो है ये पूरा यहाँ तक जो है ये दो मीटर दिख रहा है आपको, यहाँ पे दो मीटर, तो ऊपर भी दो मीटर होगा, दो मीटर यहाँ, दो मीटर इधर, दो इधर, दो इधर, तो दोनों मिला दो तो कितना होता है, तो आप बोलोगे यहाँ और यहाँ मिला के चार होते हैं, टोटल चार। यानी अगर ये एक्स है तो ऊपर का दो और नीचे का दो, तो कितना हो जाएगा एक्स प्लस फोर। इसका मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा कितना हो जाएगा आपका एक्स प्लस फोर होगा। क्लियर, समझ में आया? मैंने क्या बोला, ये इधर का जो पार्ट है, ये पार्ट ये दो मीटर है, यहाँ का पार्ट ये दो मीटर है, ये दो और ये दो मिला के कितना हो गया, चार हो गया, और यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना हो गया, एक्स हो गया। तो ये एक्स और ये चार, तो कितना बन गया, एक्स प्लस फोर बन गया। किसका है एक्स प्लस फोर, यहाँ से लेकर यहाँ तक का, ठीक है। और सिर्फ यहाँ तक का कितना है, एक्स है। इसकी लेंथ कितनी है, सिर्फ पुल के लेंथ एक्स है, और पुल, पुल के अंदर फुटपाथ भी जोड़ देंगे हम लोग, है ना, ऊपर नीचे दोनों जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स प्लस फोर हो जाएगा। क्लियर? तो ये आपका आ गया फुटपाथ का लेंथ जो आ जाएगा एक्स प्लस फोर। कैसे आया आपको समझ में आ गया, क्योंकि ये भी स्क्वायर है तो इसके चारों साइड का फुटपाथ को अगर ले लेंगे तो पूरा बड़ा वाला जो स्क्वायर, अ, बन रहा है आपका, है ना, पुल भी स्क्वायर है, है ना, पुल का जो शेप है वो भी स्क्वायर में है, और पुल प्लस, प्लस पुल में अगर हम लोग प्लस कर देते हैं फुटपाथ का, तो फुटपाथ को और पुल में प्लस करने पे भी जो बनता है पूरा का पूरा फिगर, वो भी क्या होता है आपका, वो भी स्क्वायर है, ठीक है। तो उसका लेंथ कितना है, एक्स प्लस फोर होता है। Length of the pool plus footpath हमने जो ले लिया वो कितना है, एक्स प्लस फोर हो गया। अब क्या बोला है, if the area of footpath is four five by four, area of footpath कितना बोला है, फाइव बाय फोर बोल रहा है, किसका, five by four times of pool, pool का फाइव बाय फोर टाइम्स बोल रहे हैं। तो मैं बोलता हूँ पुल का एरिया कितना होगा, तो आप बोलोगे पुल का जो एरिया है हमारा, ये पुल है एक्स, तो इसका एरिया कितना होगा, एक्स स्क्वायर होगा। कितना होगा, एक्स स्क्वायर होगा, क्योंकि पुल कैसा है, स्क्वायर जैसा है, और स्क्वायर का जो एरिया क्या होता है, साइड स्क्वायर होता है, साइड का पावर टू होता है, है ना, आपको मालूम होगा। तो ये क्या हो गया, एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब ये क्या है, if the area of footpath is five by four times बोला है, तो फाइव बाय फोर टाइम्स लिख दिया हमने, ठीक है। बट हमको यहाँ से अगर निकालना पड़ेगा, ये तो एक कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है, एक और कंडीशन के हिसाब से हमको अगर निकालना है किसका एरिया बोला है, तो हमको यहाँ पे मालूम है जो फुटपाथ का एरिया है, किसका एरिया है, फुटपाथ का एरिया जो है, इसके एरिया का कितना है, फाइव बाय फोर है। किसके एरिया का, ये किसका एरिया था आपको, ये आपको मालूम है कि ये एरिया जो आपका बना हुआ है ये है आपका पुल का एरिया, ठीक है, ये पुल का एरिया है, ठीक है, ये पुल का एरिया का कितना है, फाइव बाय फोर टाइम्स है। ये कंडीशन यहाँ से मिला। दूसरा हमको मालूम है कि अगर मैं पूरा टोटल में से, पूरे टोटल में से एरिया में से अगर मैं निकाल देता हूँ, क्या एरिया निकाल देता हूँ, पुल का निकाल देता हूँ, बीच वाला पार्ट निकाल देता हूँ, तो बचेगा क्या, किनारे किनारे का जो है सराउंडिंग का जो पार्ट है उसी का एरिया बचेगा, ठीक है। तो पूरा टोटल का एरिया कितना है, तो टोटल कितना बनता है, एक्स प्लस फोर, ठीक है, टोटल का साइड कितना है, एक्स प्लस फोर। तो पूरा टोटल का अगर एरिया निकालना रहेंगे तो क्या करेंगे, एक्स प्लस फोर का क्या करोगे आप, एरिया निकालोगे, तो एक्स प्लस फोर का एरिया माइनस और अंदर जो पुल है उसका एरिया, उसका एरिया मतलब साइड का स्क्वायर, बड़े वाले का एरिया मतलब उसके साइड का स्क्वायर, और इसका साइड क्या है, एक्स प्लस फोर है, और अंदर वाला जो पुल है उसका एरिया बोलेंगे तो एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स का स्क्वायर कर दो आप। इतना क्लियर हो गया। अब आगे सॉल्व करो, तो जब ब्रैकेट ओपन करोगे तो यहाँ देखो एक्स प्लस फोर है, कौन सा फॉर्मूला बन गया, A plus B whole square बन गया। तो ए प्लस बी का मतलब x square plus two A B x B यानी फोर प्लस फोर स्क्वायर। इतना क्लियर। क्या फॉर्मूला आपको मालूम है ना, क्या फॉर्मूला भाई, A plus B whole square किसके बराबर होता है, A square two A B plus B square, इसके बराबर होता है। तो वही हमने लिख दिया, ये हो गया ए, ये हो गया आपका बी, ठीक है। इसको हमने ए ले लिया, मान लो इसको बी ले लिया, तो ये ए हो गया, ये टू हो गया, ए बी और ये बी हो गया, दोनों का मल्टीप्लाई। बस जैसे मैंने बताया वैसे ही करना है आपको, ठीक है। अब आगे करो आप, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर, ये फोर टू जा एट, और यहाँ पे हो जाएगा आपका फोर स्क्वायर, ये आप पूरा लिख लो यहाँ पे। तो ये फोर का स्क्वायर कर दो तो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो गया, minus x square five by four x square. क्या कैंसिल हो रहा है इसमें दिख रहा है आपको, तो आपको ये प्लस में है, ये माइनस में है, दोनों कैंसिल हो गया, ठीक है। दिख रहा है ना आपको यहाँ पे प्लस में है या माइनस में, तो दोनों कैंसिल हो गया। क्या बचा आप, जो बचा वो लिख लो। तो हमको नजर आ रहा है यहाँ पे क्या बचा, आठ एक्स बचा, आठ एक्स लिख दिया हमने, यहाँ सिक्सटीन बचा, और यहाँ बचा five by four x square बचा, ठीक है। आप चार वहाँ डिवाइड में इस तरफ लेके आके मल्टीप्लाई कर दो, तो चार को जब आप यहाँ पे लाओगे तो क्या हो जाएगा, फोर एट जा थर्टी टू एक्स, और यहाँ पे sixty two, sixty four five x square, ठीक है। क्वाड्रेटिक बनाना है तो पूरे के पूरे आपको उधर लेके जाना है, जब पूरा उधर लेके जाओगे तो क्या बन जाएगा, यहाँ कुछ बचेगा नहीं, जीरो बचेगा, five x square minus thirty two x माइनस सिक्सटी फोर। अब इसको सही से लिखना रहेगा तो कैसे लिखेंगे आपको मालूम है, five x square thirty two x और minus sixty four equal to zero. इतना क्लियर हो गया आपका। यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, स्क्वायर लगा दिया हमने, ठीक है। तो पाँच को सिक्सटी फोर से आप मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा, क्योंकि आपको मालूम है कि यहाँ पे पाँच दिया है तो पाँच को मल्टीप्लाई पहले इसके साथ करोगे, सिक्सटी फोर के साथ करोगे, फिर मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा उसके हिसाब से आपको चेक करना रहता है, तो हमने कर लेना है। तो हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा, फाइव फोर या ट्वेंटी और फाइव ट्वेंटी हो गया, टू बचा, फाइव सिक्स या थर्टी, तीन सौ बीस किसमें आएगा, माइनस में। तो ऐसा दो नंबर लेना है कि मल्टीप्लाई करने पे कितना आना चाहिए, माइनस थ्री ट्वेंटी आना चाहिए, ठीक है, और प्लस माइनस करने पे कितना आना चाहिए, थर्टी टू आना चाहिए। तो कैसे, कौन सा नंबर हो सकता है, तो हम लोग अगर बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस का टेबल अगर हम लोग पढ़ते हैं सोलह तक तो होगा, नहीं होगा। और किससे हो सकता है, सोलह का टेबल पढ़ो, सोलह बत्तीस नहीं होगा। इसके लिए काम करो आप फैक्टर कर लो। अगर मैं फैक्टर करता हूँ तीन सौ बीस, यहाँ पे मैं कर लेता हूँ, तीन सौ बीस है, आप चेक कर लो इस तरह से। दो के टेबल से एक सौ साठ हो गया, फिर अस्सी हो गया, फिर हो गया आपका चालीस, फिर हो गया बीस, फिर हो गया दस, फिर हो गया पाँच, फिर हो गया पाँच, ठीक, दस दो बीस चालीस, ये चालीस हो रहा है। और ऊपर जो आपका आ रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका आठ आ रहा है, आठ, चालीस को आठ से मल्टीप्लाई करोगे आप तो कितना आ जाता है आपका, फोर एट या थर्टी टू, है ना। तो ये आपका आ जा रहा है, उतना आ रहा है। अब चालीस में से आठ अगर माइनस कर देते हो, आप चालीस में से आठ माइनस करते हो तो कितना आ रहा है, थर्टी टू आ रहा है, ठीक है। बट इसमें माइनस किसको रखना पड़ेगा आपको, देख लो यहाँ पे। तो इसका मतलब हम लोग क्या ले सकते हैं, चालीस ले सकते हैं और आठ ले सकते हैं। इतना क्लियर हो गया। अब माइनस किसके आगे लगाना है, इसके आगे लगाना है, बिगर नंबर के आगे, तो ही आपका मल्टीप्लाई करने पे क्या आना चाहिए, माइनस आ जाएगा। और फोर्टी एट में, फोर्टी में से एट माइनस करोगे तो माइनस थर्टी टू आएगा, साइन बिगर नंबर का आने की वजह से, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे five x square minus forty x plus eight x minus sixty four equal to zero, ठीक है। ये दोनों में कॉमन निकालो, कॉमन कैसे निकालते हैं मालूम है, पाँच का टेबल पढ़ लो, पाँच एक्स कॉमन निकला, यहाँ पे एक्स बचा, फाइव एट या फोर्टी, ठीक है, फाइव एट या फोर्टी है ना, यहाँ एक्स नहीं आएगा क्योंकि एक्स कॉमन निकाल लिया हमने, तो एक्स को हटा दिया, प्लस यहाँ पे आठ कॉमन निकलेगा, x minus eight equal to zero, ठीक है। तो दोनों तरफ क्या आ गया, minus eight, x minus eight और फाइव एक्स प्लस एट, ये आ गया आपका। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आएगा फाइव एक्स प्लस एट और दूसरी जगह आएगा x minus eight equal to zero, ठीक है। एक्स माइनस एट कॉमन निकालने में फाइव एक्स प्लस एट और एक्स माइनस एट, ये आ गया आपका, ठीक है। फिर आगे हम लोग लिखते हैं फाइव एक्स प्लस एट हो गया इक्वल टू ज़ीरो और x minus eight equal to zero. यहाँ पे आएगा माइनस एट, आपको यहाँ पे बचेगा फाइव एक्स और ये हो जाएगा आपका एट अपॉन फाइव। एक्स कितना आ जाएगा, x equal to minus eight upon five आ जाएगा और यहाँ पे माइनस एट इस तरफ लेके जाओगे तो आपका आएगा एक्स इक्वल टू एट आएगा, ठीक है। और हमको मालूम है कि माइनस वाला जो पार्ट होता है एक्सेप्टेबल नहीं होता है, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, एक्स इक्वल टू एट आएगा। सवाल में हमसे पूछा क्या है, find the area of the pool. Pool का जो एरिया मालूम करने बोला है, तो पुल के एरिया बोला है, है ना, तो एक्स इक्वल टू एट है, तो हमारा क्या आ गया साइड, पुल का जो साइड हमने लिया था एक्स लिया था, है ना, तो हमारा क्या आ गया एट आ गया। तो हम लिख सकते हैं एरिया ऑफ पुल क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है, एरिया पुल एक्स स्क्वायर है। तो एक्स कितना आ गया हमारा आठ आया यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे आठ, तो हो जाएगा सिक्सटी फोर स्क्वायर मीटर। तो हमारा क्या आ गया, एरिया ऑफ पुल हो गया सिक्सटी फोर स्क्वायर मीटर। बस इतना ही लिखना था, समझ में आया। यहाँ पे आंसर खत्म हो गया आपका। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ और बेहतर क्वेश्चन के साथ, ठीक।